Welcome back givers, so अब हम हैं एक नए वीडियो के साथ जो की है हमारा lesson number और chapter number 8 controlling इसके previous वीडियो में हमने बाकी chapters को देखा है यहाँ पर हमको क्या देखना है concept of controlling, controlling क्या होता है, क्यों controlling last function है और कहते हैं last but not the least, क्यों उसके अलावा हमें देखना है इसका meaning, concept, scope of controlling क्या होगा फिर देखना है features of controlling क्या होगा यह पूरा सब कुछ हम देखने वाले हैं बहुत ही briefly, बहुत ही detail में इस वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं अब हम देखने वाला है कि controlling क्या होता है controlling जैसा कि पाचवा function है जो हमारे functions आपने पढ़े हैं पिछला POSDC, planning, organizing, staffing, directing and controlling तो हम controlling को देख रहा हैं यह चारो हम पढ़ते के हैं controlling को कहा जाता it is the last function of management but not the least क्योंकि यहीं से वापस planning शुरू होती है तो controlling होता क्या है करते क्या है और क्यों जरूरी है बिना controlling के आपका management का function complete होता ही नहीं तो सबसे important बात जो यहाँ पे controlling के बारे में समझना है वो यह है कि controlling क्या करता है controlling आपका basically जो actual performance है और जो planned performance है उसके साथ इसको यह measure करने का काम करता है जो कि बहुत जरूरी है किसी भी organization में जैसे हमने प्लान किया था हमारी support bag की company थी हमने प्लान किया था कि हम 1000 bags बनाएंगे पर month ठीक है simple 1000 bags हम पर month बनाएंगे हमारी bag की company थी लेकिं जब at the end of the month हमने देखा यानि 30th अभी month देखा तो हमने यह पाया है कि हमारा जो bag बना है वो है 950 bags से हम बना पाएं ठीक है इसका मतलब 50 bag का है deviation क्या है deviation अब deviation के भी दो प्रकार होते है हम पढ़ें जागे भी अभी छोटा मैं बता दे रहा हूँ positive और negative यहाँ पर क्योंकि कम हो गया है तो यह negative deviation है ठीक है इसको negative deviation करें कम हो गया है कभी कभी ज़्यादा भी हो जाता है कि आपने plan बनाया था 1000 का और आपने पैदा produce कर लिया 1050 आपका जो estimation था आपकी अपने output का estimation वह आपने कम कर लिया तो उस case में आपका production ज्यादा हो सकता है ऐसा भी होता है अब यहाँ पर basically हम deviations को find करने के पीशे चलते हैं जिसमें हम क्या करते हैं ensuring activity का according to the plan जो भी हम activities कर रहा है वो हमारे plan के according है या नहीं है वो पूरा काम controlling का करना है उसी काम को हम controlling करते हैं यानि हम measurement करते हैं जैसे यहां आमने किया हमारा plan output कितना था उसको हमने जो actual आया है उससे किया देखिए यह भी ज़रूरी नहीं है कि last function है तो last में करें तब तो पता चला सब दूब यह है controlling का मतलब यह नहीं होता कि हम आखरी में करें अगर आप पहले कर लेते हैं दस दिन बाद भी कर लेते हैं प्लानिंग के यह तो पता चल जाएगा ना कि हम track पे हैं कि नहीं तो यह बहुत ज़रूरी है कि controlling को करना frequently चाहिए ऐसा नहीं कि last के लिए बैठ है तब अब करके भी क्या कर लें अब तो deviation आई गया ठीक है तो उसको बीच में भी करना सकते हैं अब हम देखते है scope of controlling देखिए scope of controlling दो तरीके का होता है यहां पर scope of controlling के अगर हम बात करें पहले तो तो यह scope इसका बहुत वाइड है लोग समझते है controlling का मतलब क्या हुआ कुछ नहीं जो AP है उसक इसका मतलब क्या हो गया actual performance को plant performance के साथ मैच करा देना is equal to control है ऐसा नहीं केवल इतने तक ही नहीं खतम हो जाता control है अगर हमने सपूर बैग वालग एजामपल लिया है हमने 1000 बैग बनाए ठीक है यह target था हमारा यह AP था प्लांड परफॉमेंस था हमारा 800 हमारा हुआ तो यह ह परफॉमेंस आ गया आपका 200 का डी मतलब हो गया डेवियेशन तो यह 200 का डेवियेशन क्यों आया किस वजह से आया किन कारोनों के वजह से आगा अगर वो मशीन के दिक्कत से आया है तो फिर मशीन को सही करें अगर वो मैनेजर्स की irresponsibility के वज़े से या वरकर्स की inefficiency की वज परफॉमेंस के बीच का difference जो की है deviation वो आया की नहीं आया यह controlling का scope नहीं इसका scope बहुत बढ़ा है मतलब आगे के corrective steps भी लेना controlling का ही काम है खिक है इसको थोड़ा misunderstood लोग करता है पर यह बहुत बढ़ा scope है इसमें basically strategic control होता है या operational control होता है strategic में क्या करते है हम यह strategy control का part है जह एक example यहां पर और ले सकते हैं कि हमने back का production सोचा था वो सोचा था 1000 ठीक है यह क्या था हमारा एक हजार फीपी था मतलब क्या था पीपी प्लांड चो था ठीक है प्लांड production या प्लांड अब हमारा आ गया एक हजार पचास जो actual था एक्षिल प्रड़क्शन हुआ एक हजार पचास का अब यहां पचास आ रहा है पॉजिटिव बहुत अच्छी बात है नहीं क्ट्रोलिंग इसे भी अच्छा नहीं मानता है क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो इसका मुझलब कहीं ने कहीं आपका प्लान आपका स्टाटेजी जो आ को कम कर लिए कम आका मेजरमेंट उसका कमजोर कर लिए आपका आउपट आ रहा था आप चाहते तो और उसको बढ़ा सकते था लेकिन आपने एफिशियंसी को पूरी तरीके से उटलाइस नहीं किया दूसरा है आपका ऑपरेशनल यहां बेसिकली हम देखते हैं कि जो अब देखते हैं हम लोग फीचर्स और कंट्रोलिंग के अगर हम बात करते हैं यहां पर चार हमारे पास हैं जिस पर पहला होता आपका कंट्रोलिंग यह गोल औरियंटेट प्रॉसेस लेकिए यह फीचर जहना कॉमन फीचर्स हैं आप चाहे प्लानिंग पढ़िए और इसमें यह यह नया फीचर है आपका कंट्रोलिंग इस बैक्वर्ड और फार्वर लुख लागी तीन तो लगभग सब में ही पढ़ने को मिल जाता है यहां भी है गोल औरियंटेट का मतलब कंट्रोलिंग क्यों करते हैं क्योंकि हमारा कोई नो कोई देश है कोई नो कोई ग यह मेन आपका कंट्रोलिंग का गोल होता है तूसरा परवेसिब पन्चन परवेसिफ का मतलब होता है यह पुराना यह परवेसिफ का मतलब क्या हो गहां जो किसी भी ऑरगनाइजेशन नहीं हुए एस लेवल हमरे पास तीन है तो आप मेंडल और सूपर्वाइजरी लेवल 3 dan level पर use हो सकता है किसी भी organization में use हो सकता है किसी भी type का और भी kind काुस्ट में differentiation हो चाया functional हो type original structure हो या जो भी product differentiation के basis पर हो किसी में भी use हो सकता है वैसा type का element होथा है आपका controller ठीक है amb yine use कर सकते है In fact, आप अपने studies में भी कर सकते है कि आपने प्लानिंग क्या किया था तो एक्जाम होने वाला सपुल हाफिर ली आने वाले आजकल तो आप यह देख सकते हैं कि हम प्लान करते हैं पहले कि हमारा सपोस्ट पर्टिक्लर सब्जेक्ट बिजनस टेडिस क्लास 12 के में हम आउट अफ 80 हम स्पोर करेंगे लगब 75 प् सब्सक्राइब सब्सक्राइब थे नहीं हGER्ति था एक्जाम पर सभिसे करते हैं तक्सिलित नहीं चीजय और भी चीज़ें वहती है कि आपका गोल क्या है प्लांड क्या था और अ hypotheses दीना उनल क्या वश्य कि एक यहांगा हूं च्रिक्स on the Subject Ball हो गया, उसके बाद आगे भी उसी तरीके से चेक करता रहता है, फिर आपका controlling is backward and forward, यही एका फेला नया पंचन है, इसमें, नया feature या नया characteristics कह सकते हैं, controlling forward भी देखता है, backward भी देखता है, backward कैसे देखेगा, simple है, जैसे कि backward का मतलब क्या हो गया है, कि हमारा जो actual performance है और planned performance है, अभी उन्हें पड़ा थाए, ये पी और पी पी वाला formula is equal to C, तो जो actual performance है, planned performance को जब हम देखेंगे, तभी तो हम को deviation का पता चलेगा, इनके 20 का जो चीज है, deviation, actual performance को जो planned performance जो होता है, यह इसका मतलब क्या होगा, इसको देखने का मतलब कि हम backward देखने हैं पीछे, ये तो पहले बनता है न, ये तो बाद में बनता है, last में बनता है, actual performance तो last में पता चलेगे, तो आप पीछे देख रहे हैं, इसका मतलब आपने क्या किया है, backward looking किया है, ठीक है, forward looking का मतलब, अब आपने deviation का पता लगा लिए, deviation तो आ गया न, तो deviation देखने की छोड़ देने, नहीं न, हम उसका steps भी तो लेंगे, corrective steps, यही है यहाँ पर, the suggesting measures is forward looking, यानि हम measures suggest करेंगे और उसके corrective steps लेंगे, ताकि यह deviation दुबारा ना सके, अगर positive भी है, तो भी हम कोशिश करेंगे, कि हम plan और high level का बनाए, जिससे हमारा goal पूरा चीवफ़ा है, कम है, तो भी हम देखेंगे, ठीक है, तो यह कुछ हो गया आपके nature और features of controlling, बाकी की चीज़ें हम देखेंगे अपने next वीडियो में,